इरान इसोग कई मोर्चों पर युद लड़ रहा है और ऐसे में ये माना जा रहा है कि इसराइल जो है वो अपर हैंड पर है लेकिन इसराइल भले हमास को तबाह और बर्बात करने का दावा करें लेकिन हकीकत में इसराइल गाजा युद में बुरी तरीके से फस्ता जा रहा है कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि लिबनान के हिजबुला ने इरान के साथ मिलकर इसराइल के खिलाफ बड़ी जंग शुरू कर दी है ये इसराइल के लिए एक बड़ा चैलेंज क मर गया हमास अब लड़ रहा है हिजबुला इसराइली सेना के दावों के मताबिक 45,000 हमास के लड़ाकों में से लगबग 10,000 लड़ाके इसराइली सेना के हांथ हो मारे जा चुकी है 1300 सुरंगों में से 700 सुरंगे दबा करने का दावा इसराइली सेना कर रही है उत्तरी गाजा की 40,000 इमारते दबा करने का दावा IDF कर रही है ऐसे हालात में अब हमास के बचे खुझे कमांडर और लड़ाके दावे कर रहे हैं कि भले ही जंग के मैदान में घाजा पट्टी और हमास को भारी नुपसान हुआ हो लेकिन अब घाजा में हमास का बदला हिजबुल्ला के लड़ाकों ने लेना शुरू कर दिया है जरा देखिए हेजबुल्ला के लड़ाके कितने बेरहम और घाजा खमले इस्रैली सेना पर कर रहे हैं इस्रैल और हमास के बीच शिड़ी जंग में अब लबनन सीमा से हेजबुल्ला भी इस्रैल पर अटैक जोरदार तरीके से करने लगा है हेजबुला एंटी जैंक में साइलें छोड़ रहा है इस्रेल की सेना आईडिया यानि इस्रेल डेफन स्पोर्स दो मोर्चों पर लड़ रही है एक घाजा पट्टी और दूसरा लेबनन बॉर्डर बरातंग की संगठन हेजबुला से इस्रेली मीडिया के दाउं के मुताबिक इस्रेल ने सतर से ज़ादा हेजबुला लड़ापों को मार डाला है लेकिन हेस्बुला चीफ, हसन नस्रला की सीधी धमकी के बार हेजबुला ने सैकनों रॉकेट से इस्रेल पर पीशन हमला कर दिया है पमों की विच्छादी चठाई बेरूट में लिया घाजा का बद्गर लेबनन की तरप से इसरेल के सेन ने चिकानों पर जबरदस्थ हमला हेजबुला ने किया है खबनों के मताबिक दक्षिन में हमास के साथ युद्ध के बीच लेबनन द्वारा भारी बंबारी से उत्तरी इसरेल को जटका लगा है इसरेल की आईडियाफ ने खुद माना है कि कुछी मिनटों के अंदर ही लेबनन की तरप से एक के बाद एक पच्चिस रॉकेट डागे गए है इसरेली सेना के मताबिक हेजबुला के रॉकेट सासा और शटूला की बस्तियों के बास गिरे है लेबनन की ओर से उतरी इसरेल पर हमले को बदले की कार्यवाई के दौर पर देखा जा रहा है ऐसा इसलिए है चुँकि आईडियाफ ने दक्षुनी लेबनन में हेजबुला के कई ठेकानों पर भयान कर बोला बारी की है इसके पहले हेजबुला ने दावा किया था कि उसने लेबनन की ओपर ओर रहे इसरेली अलबिट हरमेस 450 पर सता सी हवा में मार दरने वाली मिसाईल दागी है जनायतकारान जन्गी वहामियान अन्हा दर मन्तक पुश्दार मीदा हम के ता दीर नशदे जनायत जन्गी रजीम कुदक कुदकुश जहली मर गया हमास अब लड़ रहा है हिजबुला हिजबुला के पास ऐसे रॉकेट हैं जो इसरेल के किसी भी हिस्से को टार्विट कर सकते हैं इसका अपना सशस्त्र विन है जिसमें एक लाग से ज़्यादा लड़ा के बताय जाते हैं इसके अलाबा हिस्पुल्ला के पास तेड़ लाक मिसाइल होने का दावा किया जाता है हिस्पुल्ला लेपनन के सेना से भी जादा ताकतवर है इसके पास बलिस्टिक मिसाइलें भी है हिस्पुल्ला हमास से ज्यादा संगठेत और ताकतवर है हिस्बुल्ला के पास इस्रेल से लड़ने का खूब तजूर्बा भी है उसके पास सबसे घातक आत्मलाती दस्ते हैं गुरिल्ला जुद में इसके लड़ा के माहिर बताय जाते हैं इस्रेल के एक गून ने 18 नवंबर को तड़के दक्षुनी लेबनन के शहर नवाती ये के बाहरी इलाके में एक अल्यूमिनियम सन्यंद्र पर दो मिसाइलों से सबरदस्थ हमला किया था जिससे हिस्बुल्ला को भारी नुकसान हुआ था इस्रेल के इस हमले को लेबनन समर्थित ग्रोप पहस बुल्ला को जवाब के तौर पर देखा जा रहा है हम आपको बता दें बीते एक महीने से जारी हमास इस्रेल जंग में लेबनन इस्रेल के खिलाब पे इसलामी देशों ने एक जुट होने की कोशिश की है लेकिन इस्रेली ताहों पेंशो किसमने अरब और मुस्लिम मौलकों की सारी रनी तीट उस्पोगे वी नासेत बצורה מדויקת, सेलेक्टिवीट, אבל मेट मेट नेखुशा किछल שנעמיק את הפעולה הזאת, וככל שנגביר את הלחץ על החמאס, ונשחוק עוד מפקדות, נפגע בעוד מנהרות निखसे लोड पाइलीं, ונוריד ओड रशे अरगुनीं, किछल शादवर अगवार, कख गदल असिकोई अधर उत्तरी घाजा में भायानक तबाही और बर्बादी मचानी के बाद से, इस्रेली सिना ने कोहराम मचाना भीर शुरू कर दिया है इस पार दक्षुनी घाजा को इस्रेली सिना तमाम वादों को तोड़ते हुए हमास के ठिकानों पर हमले कर रही है लगभग 18,000 हमले इस्रेली सिना वेस्ट बैंग, उत्तरी घाजा और दक्षुनी घाजा में किये हैं उत्तरी घाजा से भाग कर दक्षुनी घाजा पहुँचे फिलिस्टीनियों पर दोहरी मार पड़ रही है ताजा खबर के मताबिक इस्रेल ने एक बर फिर से जवालिया कैम्प पर भीशन हवाई हमला किया है इस हमले में 80 से जादा लोगों के मारे जाने की रिपोर्ट है जवालिया के इस रिफ्यूजी कैम्प में सन्युक्त राश्ट का एक स्कूल भी है जिसे शेल्टर होम के रूप में इस्तिमाल किया जा रहा था मीडिया रिपोर्ट के मताबिक इस अगाजा का सबसे बड़ा रिफ्यूजी कैम्प है पिछले महीने भी इस रिफ्यूजी कैम्प पर एरस्ट्राइक होई थी जिसमें 150 से जादा लोग मारे गए थी सबालिया में हमास ने दिखाया सफीद जंडा मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक 18 नवंबर के सबसे जबालिया रिफ्यूजी कैम्प में संयुक्त राश्रद्वारा संचालित एक स्कूल पर एरस्ट्राइक होई इस हमले में 50 लोग मारे गए वहीं एक दूसरी बिल्डिंग पर भी हमला हुआ जिसमें एक ही परिवार के 32 लोग मारे गए इनमें 19 बच्चे भी शामिल है इस्रैल और हमास के बीच चल रहे युद में मरने वालों की संख्याल लगातार बढ़ती जा रही है 12,000 से जादा लोग मारे जा चुके हैं हालात ये हो गए हैं कि उत्तरी गाजा में बचे फिलिस्तीनियों के बूखे मरने की नौबत आ चुकी है जबकि हमास के लड़ाके सफीद जंडा दिखा कर अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे है कुछ खबरों में दावा किया गया है कि तबाह गाजा में मर रहे लोगों के पास खाने को कुछ नहीं बचा है